नमस्कार साथियों, आपका एक बार फिर से हमारे ऑनलाइन प्लेटफॉर्म Jasnath Classes पर स्वागत है। आज की वीडियो में हम बात करेंगे जय नारायण व्यास यूनिवर्सिटी जोधपुर में सत्र 2022-23 के रेगुलर स्टूडेंट के एग्ज़ाम फॉर्म के बारे में। तो मैं आपको बता दूं कि जय नारायण व्यास यूनिवर्सिटी जोधपुर एवं जोधपुर संभाग के जो भी डिस्ट्रिक्ट है जो जय नारायण व्यास यूनिवर्सिटी के अंतर्गत आते हैं, जोधपुर, जैसलमेर, जालोर, पाली और बाड़मेर ज़िले के स्नातक और स्नातकोत्तर एवं डिप्लोमा वार्षिक पद्धति के पाठ्यक्रमों, जैसे कि मैंने यूजी का बता दिया, पीजी का बता दिया, बीएड, बीए बीएड और बीएससी बीएड एवं सेमेस्टर प्रणाली को छोड़कर। अब यहाँ एक बात आप ध्यान से सुनिए कि यहाँ पर बीएड के फॉर्म नहीं भरे जा रहे हैं, बीए बीएड के नहीं भरे जा रहे हैं, बीएससी बीएड के नहीं भरे जा रहे हैं और सेमेस्टर प्रणाली के फॉर्म यहाँ पर नहीं भरे जा रहे हैं। केवल वार्षिक पद्धति के अनुसार जो वार्षिक पद्धति के पाठ्यक्रम हैं यूजी और पीजी के और डिप्लोमा के नियमित विद्यार्थियों को सूचित किया जाता है कि वर्ष 2023 की आयोजित विभिन्न परीक्षाओं में सम्मिलित होने के इच्छुक परीक्षार्थी अपना ऑनलाइन परीक्षा आवेदन पत्र ड्यू पेपर अर्थात आपके कोई बैक है, सप्लीमेंट्री है, सहित विश्वविद्यालय की वेबसाइट पर दिनांक 30 दिसंबर 2022 से भर सकते हैं और विभिन्न प्रकार के शुल्क के साथ ऑनलाइन आवेदन करने एवं प्रिंटेड आवेदन हार्ड कॉपी जमा कराने की तिथियां निम्नानुसार होगी। तो मैं आपको बता दूं कि किसी भी स्टूडेंट के जैसे कि सेकंड ईयर में सप्लीमेंट्री है और अब वो फाइनल ईयर का फॉर्म भरेगा तो उसको सेकंड ईयर का फॉर्म भी भरना पड़ेगा और उसमें सप्लीमेंट्री का फॉर्म भरना पड़ेगा। तो जब सेकंड ईयर के एग्ज़ाम होंगे तो उसके साथ में सप्लीमेंट्री का एग्ज़ाम भी हो जाएगा और फाइनल ईयर के समय फाइनल ईयर का एग्ज़ाम हो जाएगा। इसी प्रकार फाइनल ईयर और फर्स्ट ईयर के लिए उनके साथ जो रेगुलर स्टूडेंट के एग्ज़ाम होंगे उनके साथ में सप्लीमेंट्री के फॉर्म भी जो सॉरी एग्ज़ाम भी हो जाएंगे। तो मेरे कहने का मतलब है आप बिना विलंब शुल्क के 30 जनवरी तक फॉर्म भर सकते हैं और प्रिंटेड आवेदन पत्र की जो हार्ड कॉपी है वो जमा कराने की आपकी अंतिम तिथि है वो 2 फरवरी 2023 है। साथियों, मैं आपको बता दूं कि हमारे यूट्यूब चैनल पर सारे प्रैक्टिकल के वीडियो फिजिक्स और केमिस्ट्री के डाले हुए हैं और पीसीएम के फिजिक्स, केमिस्ट्री और मैथमेटिक्स के नोट्स भी टेलीग्राम ग्रुप पर डाले हुए हैं। तो आप टेलीग्राम ग्रुप Jasnath Classes ज़रूर ज्वाइन कीजिए और यहाँ पर आप प्रैक्टिकल के वीडियो देख सकते हैं, साथ में फिजिक्स, केमिस्ट्री और मैथ्स के इम्पोर्टेंट क्वेश्चन के वीडियो भी देख सकते हैं। किसी आवश्यक कार्य के चलते मैं पिछले 2 महीनों से आपके सामने कोई भी नया वीडियो नहीं लेके आया, लेकिन हम निरंतर जो भी आपके एग्ज़ाम से रिलेटेड कोई भी सूचना होगी तो हम ज़रूर लेके आएंगे। तो अभी से आप प्रैक्टिकल के वीडियो आराम से देखिए, क्योंकि मैं आपको बता तो मैंने पहले भी कई वीडियो में बताया है कि ज़्यादातर स्टूडेंट फिजिक्स और केमिस्ट्री प्रैक्टिकल में फेल हुए हैं। तो आप प्रैक्टिकल को बढ़िया से तैयार कीजिए, क्योंकि एक प्रैक्टिकल में यदि आपके बैक आती है तो आपके सप्लीमेंट्री लगती है, लेकिन दो प्रैक्टिकल में आपके सप्लीमेंट्री आती है तो आप सीधा फेल माने जाते हो। और जय नारायण व्यास यूनिवर्सिटी में ज़्यादातर स्टूडेंट को प्रैक्टिकल में भी फेल किया जाता है, तो आप प्रैक्टिकल अच्छे से तैयार कीजिए, क्योंकि अब आपके पास टाइम नहीं है। मार्च अप्रैल में एग्ज़ाम हो सकते हैं यदि जल्दी हुए तो, नहीं तो अप्रैल मई में 101% आपके एग्ज़ाम हो जाएंगे। और इस बार पूरे पैटर्न से एग्ज़ाम हो सकते हैं, अर्थात आपके जो पहले पाँच यूनिट आती थी और सभी यूनिट में से क्वेश्चन करने पड़ते थे, तो इस बार कोई भी कोविड के कारण आपके क्लास से बाधित नहीं हुई थी, तो आपके पूरे पैटर्न के अनुसार एग्ज़ाम हो सकते हैं। तो बढ़िया से तैयारी कीजिए, सॉल्ड पेपर लेके आइए, और सॉल्ड पेपर कौन से पब्लिकेशन के लेकर आए वो भी मैंने पहले कई वीडियो में बता रखा है, तो आप वीडियो ज़रूर देखिए। और उसके अलावा जो भी आपको प्रॉब्लम आ रही है तो व्हाट्सएप नंबर दिए हुए हैं, वहाँ पर आप मैसेज कर सकते हैं। और टेलीग्राम ग्रुप पर लगभग हर आपको कोई भी अपडेट है वो टेलीग्राम ग्रुप पर दी जाती है, तो आप टेलीग्राम ग्रुप Jasnath Classes ज़रूर ज्वाइन कीजिए। और इसके साथ में आप हमारे यूट्यूब चैनल पर जो प्रैक्टिकल के वीडियो है और मैथमेटिक्स के वीडियो है और भी एग्ज़ाम से रिलेटेड वीडियो है वो देख सकते हैं। फेसबुक पेज भी Jasnath Classes आप लाइक कर सकते हैं, वहाँ पर आपको एग्ज़ाम से संबंधित जो भी अपडेट दे दी जाती है। तो बस आज के लिए इतना ही। मैंने बता दिया था कि बिना विलंब शुल्क के आप तीस जनवरी तक फॉर्म भर सकते हैं और दो फरवरी तक प्रिंटेड आवेदन पत्र की जो हार्ड कॉपी है वो जमा करा सकते हैं। फिर पचास रुपये विलंब शुल्क सहित आप चौदह फरवरी तक फॉर्म भर सकते हैं। वैसे जैसे जैसे डेट आगे बढ़ेगी विलंब शुल्क के साथ मैं आपको टेलीग्राम ग्रुप पर अपडेट देता रहूँगा। पहली बात यही है कि हमारे जो रेगुलर स्टूडेंट है पीजी और यूजी के और डिप्लोमा के, उनके फॉर्म भरने की बिना विलंब शुल्क के अंतिम तिथि है वो है तीस जनवरी 2023 तक आप आराम से भर सकते हैं और दो फरवरी तक हार्ड कॉपी जमा करा सकते हैं। आगे जब भी विलंब शुल्क के साथ डेट बढ़ेगी तो मैं आपको टेलीग्राम ग्रुप पर, वैसे भी यहाँ पर बताया गया है, मैं पूरा आपको जो नोटिफिकेशन है वो टेलीग्राम ग्रुप पर शेयर कर दूंगा। लेकिन यहाँ से आप देख सकते हैं कि कब कब कितने कितने रुपए विलंब शुल्क के साथ, क्योंकि कई स्टूडेंट के अभी तक रिजल्ट नहीं आए हैं तो वो स्टूडेंट सोच रहे होंगे कि सर हम फॉर्म कैसे भरेंगे, तो वो थोड़ा वेट कर सकते हैं और आप पूरा नोटिफिकेशन पढ़ लीजिए, उसमें आपको समझ में आ जाएगा। तो कई स्टूडेंट मेरे पास मैसेज कर रहे थे लगातार कि सर इस बार जो रेगुलर स्टूडेंट के वो फॉर्म है वो कब स्टार्ट होंगे, क्या चले गए। तो इस बार थोड़े लेट भरे थे क्योंकि लास्ट ईयर नवंबर दिसंबर में भर गए थे, लेकिन इस बार थोड़ा सा लेट हुआ है। तो आप बिना विलंब शुल्क के तीस जनवरी तक फॉर्म भर दीजिए। और भी कोई प्रॉब्लम आ रही है तो व्हाट्सएप मैसेज ज़रूर कीजिए और नोट्स आप टेलीग्राम ग्रुप से डाउनलोड कर सकते हैं। और वीडियो जो प्रैक्टिकल के है, जैसे कि फिजिक्स के प्रैक्टिकल है तो उसके फ़ोटो भी टेलीग्राम ग्रुप पर आपको मिल जाएंगे। क्योंकि साथियों मैं आपको बता दूं कि फर्स्ट ईयर और सेकंड ईयर और थर्ड ईयर के जो प्रैक्टिकल है फिजिक्स में, ज़्यादातर हमारे सामने सर्किट के प्रैक्टिकल है। लॉजिक गेट के हो, चाहे किसी भी पीएन डायोड के हो, जो भी प्रैक्टिकल है, कैरी फोस्टर सेतु के हो या और भी जो भी प्रैक्टिकल है फिजिक्स के, उसमें आपके सर्किट है।
तो सर्किट के फ़ोटो है, यदि आपको पता है कि किसी भी कॉलेज में, प्राइवेट कॉलेज हो चाहे रेगुलर हो, आपको कोई भी लगभग हर कॉलेज में आपको फ़ोटो नहीं खींचने देते हैं। तो यदि आपके सामने सर्किट का फ़ोटो होता है तो आपने यदि प्रैक्टिकल किया है तो प्रैक्टिकल के टाइम यदि आप फ़ोटो देखते हो तो आपको समझ में आ जाएगा कि किस प्रकार से सर्किट को जोड़ा जाता है। और यदि आपके सही सर्किट जोड़ा जाता है तो आप आराम से प्रैक्टिकल कर देते हो, क्योंकि प्रैक्टिकल में रीडिंग के आपको नंबर मिलते हैं, फिर गणना के नंबर मिलते हैं, फिर फ़ोटो के आप जो बनाते हो उसके डायग्राम के और प्रेक्षण सारणी के प्रेक्षण के आपको नंबर मिलते हैं, परिणाम के नंबर मिलते हैं। आपको जो सामग्री की ज़रूरत पड़ती है उसके नंबर नहीं मिलते हैं। वैसे प्रैक्टिकल के ऊपर कई वीडियो बनाए हैं तो आप आराम से देख सकते हैं कि किन किन के आपको नंबर मिलते हैं, किस प्रकार से मिलते हैं। और केमिस्ट्री में अनुमापन के जो प्रैक्टिकल है वो बहुत ही महत्वपूर्ण है, उनके भी जो कई वीडियो है, मूलक के है, आप मूलक याद कर सकते हैं, धनात्मक मूलक, ऋणात्मक मूलक, आप मूलक के बारे में, श्यानता, पृष्ठ तनाव, ये सभी प्रैक्टिकल है वो एक एक वीडियो आप आराम से जैसे प्लेलिस्ट में जाकर ईयर वाइज देख सकते हैं। तो मेरे कहने का मतलब है कि अब एग्ज़ाम नज़दीक आ गए हैं तो तैयारी आप जारी रखें। जब भी कोई प्रॉब्लम हो तो मैसेज कीजिए, और भी हम जो भी नया कोई भी अपडेट होगा प्रैक्टिकल से रिलेटिव या अन्य तो हम ले ज़रूर आपको बताएंगे। तो बस आज के लिए इतना ही, फिर मिलेंगे एक नई वीडियो में। धन्यवाद।